TatkalNewsLive के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।
नमस्कार, मैं हूं सोनिका और आप देख रहे हो TatkalNewsLive. कोरोना वायरस दुनिया में भले ही धीरे धीरे कम हो रहा है, मगर उसका असर अभी भी बरकरार है और जरा सी ढिलाई फिर से हमें मौत के मुंह में ढकेल सकती है। कोविड नाइन्टीन का कहर जारी है और कई लोग आज भी इसके हद में आ रहे हैं। हाल ही में इंग्लैंड से एक बेहद चौंकाने वाला मामला सामने आया है। एक पंद्रह साल की युवती को वायरस ने अपनी शिकार बना लिया, जिसके बाद उसके माता-पिता दुखी होने के साथ-साथ ही बेहद हैरान हैं। इंग्लैंड के पोर्ट्समाउथ की 40 वर्षीय ट्रेसी हेलिडे बेहद सदमे में है। वो इसलिए कि उनकी 15 साल की बच्ची कोरोना से जंग हार गई। स्कूल में पढ़ने वाली जॉर्जिया को स्वास्थ्य से जुड़ी कोई समस्या नहीं थी, मगर अचानक ही उसकी पीसीआर रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई और वो कोरोना संक्रमित पाई गई। धीरे-धीरे उसकी हेल्थ खराब होती गई और महज चार दिन में उसने दुनिया को अलविदा कह दिया। सबसे शॉकिंग बात यह है कि युवती की मौत उसी दिन हुई जिस दिन उसे कोरोना की वैक्सीन लगवानी थी। ट्रेसी ने कहा कि उसकी बेटी एक किक बॉक्सर है और उसे स्केटबोर्ड का भी बहुत शौक है। उन्होंने अपनी बेटी को बहुत हिम्मत बताई। जॉर्जिया की मां ने बताया कि उसके पांच बच्चे थे और जॉर्जिया उनमें से सबसे बड़ी थी। वो बड़ी बहन का फ़र्ज़ बखूबी निभाती थी और बच्चों का बहुत ध्यान रखती थी। ट्रेसी ने कहा, ये बेहद दुखद है क्योंकि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे की उम्र आपसे लंबी हो, मगर जब ऐसा कुछ हो जाता है तो उनका अनुभव कहता है कि वो बहुत ही दर्दनाक है। उन्होंने कहा, मैं दिन में एक ना एक बार उसका नाम लेती हूँ और उसे याद करती हूँ। उसके बारे में सोचकर ही मेरा दिल दहल जाता है और मैं टूट जाती हूँ। युवती के माँ ने बताया कि जॉर्जिया को 28 सितंबर को वैक्सीन लगानी थी। उसका स्लॉट पहले से बुक था। उसे किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं थी, मगर उसे अचानक ही फ्लू जैसे लक्षण आने लगे। उसे तेज़ बुखार हुआ और उल्टी आने लगी, जिसके बाद उसे अस्पताल में ले जाया गया, जहां उसे वेंटिलेटर पर शिफ्ट किया गया। जॉर्जिया को दो बजे अस्पताल ले जाया गया और सात बजे उसकी मौत हो गई। सोशल मीडिया पर लोग जॉर्जिया को श्रद्धांजलि दे रहे हैं।